हाई फ्रेंड्स वेलकम टो आज चैनल नियो मार्केट्स कल की जो डेली कैंडल बने थी वह एक टोजी थी और आज की जो ओपनींग थी और कल जो एक लास्ट एक घंटे जो क्लोजिंग की रेंज थी लगबग उसी के पास में ओपनींग थी बिसीकिलिए फलाइट ओपनींग तो हमने क्या किया पहला जो ट्रेट लिया वो एक long trade था यहां पर यह पर रेड कैंडल देखें तो इसने breakdown दिया था यह yellow line और यहां पर यहां पर जो support था उसको break करते हुए नीचे आई इसके पाद एक green inside candle बनी हमने अपने live stream में भी आपको बोला था कि inside candle का आप trade ले सकते है जिस side breakout या breakdown हो आप trade ले सकते हैं तो सबसे पहले क्या किया यह green candle के उपर जाके price गया और हमने यहां पर एक long trade इनिशेट कर दिया with SL just below the green candle यह red candle तो यहां पर क्या हुआ इमिजेटली price नीचे आ गया और हमारे यह छोटा से SL यहां पर चला गया इसके बाद यहां पर वाप वापिस एक inside candle बनी हमारे SL करने के बाद हमने वापिस इसके high पर enter किया with SL below the red candle और यहां पर बहुत अच्छा trade गया और इसने जो day high का target था वो यहां पर हमें meet कर दिया यह supply zone भी था तो हमने यहां पर exit किया यह हो गया हमारा दूसरा trade अगर आज की तीसरे trade की बात करें तो यहां पर आप देखें यहां पर एक swing high बना था, यह swing high था यह purple line से जो mark की है यहां पर एक hammer formation था यहां पर बहुत सारे लोग trap हो जाएंगे because यहां पर यह hammer देखें नेक्स चीज़े आती है कि यहां पर एक long लेके hammer के नीचे आप उपर का वापिस price का longer try कर सकते हैं लेकिन यह actually trap है because यह जो अगर आप देखेंगे जो swing high है यह जो swing बना था इसका जो high था यह नया high नहीं बना था यहां पर जो high था exactly यहीं पर ही price ने reversal ले लिया because of supply zone तो यह जो swing high बना है और यह जो support level है यह बहुत weak है यह resistance area जो है यह काफी weak है यह swing काफी weak है यह basically liquidity trap है जहाँ पर people enter thinking कि यहाँ से एक bounce होगा यहाँ पर there are no big players present because like I said कि यहाँ पर इसने नया high तो बनाया ही नहीं यह चोटी-चोटी intricacies हैं price action setup में आपको अगर ही समझना है तो आप हमें pink कर सकते हैं आपको एक free training price action की दे सकते हैं यहाँ पर हमने जैसे ही hammer का नीचे low break होता है हमने instead of long यहाँ पर देखे short trade में एंटर किया और हमें इसका target जो हमारा green zone था यहाँ पर हमें target immediately इसमें मिल यह next candle में ही इसके बाद price consolidate होता रहा यहाँ पर और यह जो दूसरा support area है यहाँ पर एक twisting teaser combination बना और यहाँ पर हमने एक long trade को initiate किया यहाँ पर price consolidate ही होता रहा इसलिए हमने इस trade को exit कर दिया no profit no loss में फिर जो sixth trade था friend वो यहाँ पर अगर आप देखें एक breakdown था consolidation का तो यह consolidation हो रही थी यह हमने अपने live stream में भी बताया था कि breakdown हो सकता है और आप यह high probable trade ज़रूर ले सकते हैं तो यह हमने लिया और इसने हमें यहाँ पर हमारा जो period था 46885 का origin line से जो mark ने यह target हमें बहुत आसानी से दे दिया इस trade से निकलने के बाद हमें एक previous day low पे अच्छा एक long trade की opportunity मिली यह scalping trade था और जिसका target यगर आप यहाँ line draw करें तो swing high था तो यह हमें हमारा long trade में last trade profit देगी गया आज की यही trade थे friends अब कल के लिए कहां पर trade करना है आये levels को mark करते हैं कल की trading session के लिए friends हमारा chart ready है levels mark कर लिए गये हैं and demand zone supply zone with proper support resistances यहां पर mark कर लिए हैं कल की video में हम बात करेंगे यहां पर setup बना based on price action and आपको trades के बारे में हम information देगे आज की video के लिए इतना ही friends अगर आपको video पसंद आया है तो like करिए subscribe to our channel and thank you for watching